हलो फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में आपको ये बताने जारों कि कैसे आप अपने Vivo T1 X Android वाइल फोन में आप जो है 3 बटन नैविगेशन सैटिंग को आपना इनेबल कैसे कर सकते हैं और ये 3 बटन नैविगेशन सैटिंग जो है इनेबल होने के बाद ही सैटिंग कैसे काम करती है आज की इस वीडियो में आपको डीटेल में जानकारी देने वाला हूं तो चलिए आप ये वीडियो को हमें स्टार्ट कर लेते हैं सबसे पहले तो आपको अपने मुवाइल फोन में सैटिंग पेज आपको ओपन करना है ठीक है सैटिंग पेज को ओपन कर लीजे अपने मुवाइल फोन में सैटिंग पेज में आपको नीचे यह उप्शन मिलेगा सिस्टम का सिस्टम के इस पेज में आपको यह उप्शन मि तो आपके वैसे ही आपके मुवाइल फोन के सबसे नीचे तीन बटन आपको शो हो जाएंगे आप देख सकते हैं मेरे मुवाइल फोन के सबसे नीचे यहां पे तीन बटन यहां पर दिखाई नहीं दे रहे हैं आप देखे मैं सेटिंग को इनेबल कर लेता हूं तो यह तीन बटन इस तरीक से शो हो जाएंगे अब यह त्री बटन नाविगेशन सेटिंग इनेबल करने के वाद इसे यूज कैसे करना है आप इसे मैं बताएता हूं देखिए यह पहला बटन जो होता है एरो का बटन इसे आप टैप करेंगे तो आपका फोन बैक पेच पे जाएगा औ और यह तीसरा बटन अगर आप दबाएंगे तो आपका फोन ओवर्वी हो जाएगा तो इस तरीक से थ्री बटन नाविगेशन सेटिंग आप यूज कर पाएंगे ठीक है इनेबल करने के बाद अब मैं आपको यह त्री बटन नाविगेशन सेटिंग को डूंडने का एक श सेटिंग का नेम आप टाइब करते हैं तो यहां पर आपको इस पैलिंग मिस्टेक बिलकुल भी नहीं करनी है अगर आप यहां पर इस पैलिंग करेंगे तो आपको नीचे की साइट यह ओप्षन दिखाई नहीं देगा इस बात का आपको ध्यान रखना है तो चलिए यहां पर वीडियो का हम आगे continue करते हैं, जब यह नीचे की side option show होता है इससे आपको select करना है, इससे क्या होगा, आपका mobile phone आपको directly setting में लेकर आ जागा और इस setting को highlight करेगा, तो यह मैंने आपको एक shortcut तरीका भी बता दिया, इस setting को ढूंदने का, जैसे ही आप इस setting को select करेगे तो आ next page में 3 button navigation को option मिल जाएगा